नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Trend को Pakdo चैनल में। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों बिना किसी देरी के हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना जो ये nifty का एनालिसिस है, जैसा कि हम डेली करते ही हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आपको पता होगा जो हमारा पिछला ट्रेडिंग सेशन था उसमें nifty जो था हमारा यहाँ से एक अचानक से एक बाउंस आया था, ठीक है दोस्तों। तो ये बाउंस क्यों आया, इसके पीछे का क्या वजह था, वो भी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। तो आप लोग बने रहिएगा हमारे चैनल पे और ये वीडियो अंत तक देखिएगा। और अगर आप नए हैं तो ज़रूर से वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले मैं nifty को आपको वन डे टाइम फ्रेम में दिखाना चाहूँगा। वन डे टाइम फ्रेम में आप देखिए दोस्तों एक फिर से एक न्यूट्रल कैंडल फॉर्म हुआ है। और दूसरी चीज़ ये भी है कि एक अगर आप nifty को ध्यान से देखेंगे तो ये एक चार दिनों से ऑलमोस्ट एक रेंज में ही ट्रैवल कर रहा है, वहीं पे ही ये कंसोलिडेट कर रहा है। और दोस्तों ये जो लेवल है, एक एक मिनट दोस्तों, ये जो एक लेवल है ना, ये one nine three double zero, ये दोस्तों लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है। आपको इस लेवल का ज़रूर से ध्यान रखना। आप देखिए तो nifty काफ़ी बार इस लेवल को डिफेंड कर चुका है और यहाँ पे अब फिफ्टी डे का मूविंग एवरेज भी आ गया है। तो यहाँ से दोस्तों अगर ये एक सपोर्ट लेता है कहीं तो यहाँ से एक अच्छा यहाँ से अपवर्ड मूवमेंट आ सकता है। लेकिन दोस्तों कहीं ना कहीं आप देखेंगे तो मल्टीपल रेसिस्टेंस भी हैं, तो हमें उनका भी ध्यान रखना पड़ेगा। अब ये दोस्तों ये इंपॉर्टेंट लेवल क्यों है, तो जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पे भी काफ़ी कंसोलिडेट हुआ था, ठीक है। और दोस्तों दूसरी चीज़ ये है कि यहाँ पे अगर आप देखेंगे OPTION CHAIN में, अगर आप OPTION CHAIN का एनालिसिस करते होंगे तो आप डेफिनेटली आप देखेंगे तो ये नाइन्टी थाउजेंड थ्री हंड्रेड के लेवल पे काफ़ी इंपॉर्टेंट, यहाँ पे काफ़ी सारी पोजीशंस हैं पुट राइटर्स की, जो कि कहीं ना कहीं दिखाता है कि ये एक अच्छा सपोर्ट है। और आप देखेंगे तो पिछले ट्रेडिंग सेशन में इधर भी एक अच्छी खासी नंबर इंक्रीज़ हुई है, ठीक है दोस्तों। कहीं ना कहीं आप देखेंगे तो कॉल राइटिंग हैवी हो रखी है, तो एक बेयरिश सेंटिमेंट्स मार्केट में बने रहेंगे, ठीक है। तो दोस्तों आप कोई भी ट्रेड करेंगे तो ज़्यादा क्वांटिटी में मत काम करिएगा अप साइड के लिए, लेकिन अगर डाउन साइड में आता है तो कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ से उन्नीस हज़ार तक के लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। यहाँ भी back to back green candle है, तो जब यहाँ से मार्केट गिरेगा तो एक फॉल आ सकता है, शार्प फॉल आ सकता है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों नेक्स्ट जो है हम लोग banknifty की बात कर लेते हैं। banknifty में भी आप अगर देखोगे तो ये अभी भी काइंड ऑफ एक हेड एंड शोल्डर टाइप का पैटर्न बना रहा है अभी तक, बट ये अभी भी यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है। तो अगर जैसे दोस्तों कई बार ऐसा भी होता है कि अगर मार्केट को गिरना होता है तो वो गिर जाता है, ठीक है, इतना वेट नहीं करता है। तो यहाँ पे अब हमको कॉशियस रहना पड़ेगा। यहाँ से अगर एक अच्छा मूव आता है तो कहीं ना कहीं banknifty को भी हम अच्छे से ऊपर जाता हुआ देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। फिलहाल के लिए अभी हम पहले से प्रेडिक्ट नहीं करेंगे। ये जो दोस्तों लेवल है forty four thousand five hundred के अराउंड, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है banknifty के लिए, ठीक है दोस्तों।
उसके बाद में दोस्तों हम लोग बात करते हैं रिलायंस की। रिलायंस में जैसा कि आपको पता ही है काफ़ी अच्छी न्यूज़ भी रही है और जो हमारा लास्ट सेशन में जो हमारा NIFTY जो एक सरप्राइजिंग मूव दिया था वो कहीं ना कहीं दोस्तों रिलायंस की वजह से ही था। अगर आप रिलायंस को देखेंगे तो दोस्तों एग्जैक्टली ये अराउंड वन थर्टी के अराउंड यहाँ पे एक अच्छे से बाउंस बैक हुआ। एक्चुअली क्या है कि जो इनके लिए एक न्यूज़ आई हुई है, JIO FINANCIAL के जो शेयर्स थे वो ट्वेंटी वन अगस्त को आपका जो है लिस्ट होगा शेयर मार्केट में, तो उसको लेके यहाँ पे एक अच्छा सा बाउंस बैक देखने को मिला। एक्चुअल में क्या है, एक हमारा इंडेक्स होता है फिटसी, तो उसमें वहाँ पे उन्होंने बोला था कि अगर हम ट्वेंटी टू को उसको डीलिस्ट कर देंगे जियो को, अगर नहीं आता है तो लिस्ट नहीं होता है, तो वो फाइनली वो रिलायंस ने अपना पहले ही उस चीज़ को लिस्ट कर दिया, तो उसको ही चलते यहाँ पे मार्केट में एक अच्छा सा बाउंस देखने को मिला और रिलायंस से एक NIFTY का मेजर कंट्रीब्यूटर है, तो NIFTY भी कहीं ना कहीं ऊपर गया है। तो दोस्तों इसीलिए मार्केट हमारे उस दिन अच्छे से मूव किया था। अब आप फिलहाल रिलायंस के अगर चार्ट को देखेंगे, फोर आवर चार्ट को मैंने पहले भी आपको दिखाया था, अगर आप हमारा कंटेंट डेली देखते होंगे तो आपको भी दिखाया था मैंने कि किस तरीके से यहाँ पे एक पोल एंड फ्लैग टाइप का काइंड ऑफ पैटर्न ऐसे बन रहा है, ठीक है, जिसका यहाँ ब्रेक हो चुका है। अब यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है दोस्तों, इस लेवल का ध्यान रखेंगे टू फाइव एट वन का। अगर यहाँ से ये ऊपर जाता है तो डेफिनेटली एक अच्छा ट्रेड हो सकता है। और आप देखेंगे भी तो ये अपने फिफ्टी डे पे यहाँ पे सपोर्ट भी ले रहा है। तो दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जगह पर रिलायंस है। दोस्तों अगले स्टॉक्स की बात करते हैं, इस गेल का स्टॉक हो गया। दोस्तों फिलहाल तो थोड़ा ये वीक है, लेकिन हाँ इसमें इस टाइप से आप एक ट्रेंड लाइन खींच सकते हैं। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो ये काफ़ी लंबे समय से यहाँ पे एक कंसोलिडेशन फेज़ में था और फाइनली यहाँ पे एक BREAKOUT हुआ और कहीं ना कहीं एक रिटेस्ट हो सकता है। यहाँ पे मूविंग एवरेज भी ऑलमोस्ट नियर है और फिफ्टी डे मूविंग एवरेज पे भी ये स्ट्रगल कर रहा है। तो दोस्तों अगर यहाँ से ये लेवल अगर कल को ब्रेक हो जाते हैं और उसके बाद वन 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 सिक्स के लेवल, तो कहीं ना कहीं एक यहाँ से हमें अच्छी टारगेट्स मिल सकते हैं। एटलीस्ट वन टू वन तक, एक सौ बाईस तक के टारगेट तो मिलेंगे ही। तो दोस्तों इस चीज़ का भी आप ध्यान रख सकते हैं। और अगर ये ब्रेक होता है तो हमको ये लेवल्स पे ध्यान रखना पड़ेगा वन हंड्रेड एट के अराउंड, ठीक है दोस्तों। दोस्तों नेक्स्ट स्टॉक है हमारा EICHER MOTOR का। EICHER MOTOR में भी अगर आप देखेंगे तो इसको मैं आपको बोलूँगा कि इसे आप ज़रूर आपको इसको अपनी वॉच लिस्ट में रखना चाहिए। और अब यहाँ पे आप देखेंगे तो ये बहुत अच्छी जगह पे आ चुका है। ये तो वन आवर का चार्ट है, मैं आपको सॉरी फोर आवर चार्ट है, मैं आपको वन डेट चार्ट में दिखाता हूँ। ये देखिए आप यहाँ पे ऑलमोस्ट ये टू हंड्रेड मूविंग एवरेज के पास में है और एक ये ट्रेंड लाइन का दोस्तों जो सपोर्ट था ऊपर से एक लेवल हॉरिजॉन्टल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों अब यहाँ से मार्केट को कहीं ना कहीं डिसाइड करना पड़ेगा और अगर ये गलती से भी इस इस मूविंग एवरेज को ब्रेक करके ऊपर जाता है थ्री थ्री एट फोर के लेवल से, तो कहीं ना कहीं हमें यहाँ से एक अच्छी आपको एक अपसाइड मिलेगी EICHER MOTOR में। तो दोस्तों इस स्टॉक को ज़रूर से ध्यान रखेंगे। और हाँ, बाइंग का प्लान हम लोग कब करेंगे, जब ये इस लेवल को तोड़ देगा, ठीक है दोस्तों। तो नेक्स्ट स्टॉक है हमारा एस बी आई का। एस बी आई में भी आप देखेंगे तो एक्जैक्टली हम लोगों ने यहीं पे आपको बताया था कि यहाँ से एक इसमें फॉल आ सकता है क्योंकि एक इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस था और वही हुआ, ठीक है दोस्तों। अब फाइनली ये अपनी फिर से एक वैल्यू बाइंग जगह पे आ चुका है और यहाँ पे आप देखेंगे तो मूविंग एवरेज भी इस तरीके से इसमें आ चुका है और यहाँ से एक काइंड ऑफ इनगल्फ कर लिया है तीनों कैंडल्स ने। तो यहाँ से कहीं ना कहीं हम लोग एक अपनी एक्सपेक्टेशंस को बुलिश रख सकते हैं, क्योंकि अभी यहाँ पे हम कोई भी क्वांटिटी ऐड करेंगे तो हमें एक छोटा स्टॉप लॉस मिलेगा जो कि हमारा रिस्क रिवॉर्ड मेंटेन रखेगा और यहाँ से हम ऊपर तक के टारगेट्स को प्लान कर सकते हैं दोस्तों। तो इस स्टॉक को भी आप अपने कहीं ना कहीं अपने रडार पे रखिएगा। एसबीआई में आपको अच्छे से रिटर्न मिल सकता है। एक्चुअली फर्स्ट टारगेट तो आपको यहाँ तक का प्लान करना चाहिए, उसके बाद दोस्तों फिर अगर ये यहाँ से जाता है ऊपर तो डेफिनेटली अच्छी बात है, अदरवाइज फिर ये इस टाइप से भी पैटर्न बना सकता है, तो वो देखने वाली बात होगी। अभी पहले से हम लोग प्रेडिक्ट नहीं करेंगे, फिलहाल यहाँ पे आप क्वांटिटी एक्यूमुलेट करना चाहते हैं तो ज़रूर से आप यहाँ पे कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको आज का एनालिसिस बहुत अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगर आपको भी किसी स्टॉक्स के बारे में जानना हो तो ज़रूर से कमेंट करके बताएं। और दोस्तों अगर आपने हमारा नया वीडियो नहीं देखा है जो कि एक स्ट्रैटेजी थी स्कैल्पिंग के ऊपर, तो उसको ज़रूर से देखें, यहाँ पे आपको वीडियो में दिखाई भी दे रहा होगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप, आप उस वीडियो को देखेंगे और अपनी ट्रेडिंग में काफ़ी एनहांस करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में नई एनालिसिस के साथ।